नमस्कार दोस्तों, मैं अमित जांगड़ा स्वागत करता हूं आपका YouTube channel general dose by A J पर। दोस्तों, हरियाणा के फाइनल ईयर के जो विद्यार्थी हैं उनके लिए बहुत बड़ी खबर है। जैसा कि दोस्तों हरियाणा के अंदर असमंजस की स्थिति बनी हुई थी कि फाइनल ईयर के एग्ज़ाम्स को कंडक्ट करवाया जाएगा या नहीं, क्योंकि हरियाणा गवर्नमेंट इसके ऊपर ये डिसीजन ले चुकी थी कि फाइनल ईयर के एग्ज़ाम्स को हम कैंसिल करेंगे और विद्यार्थियों को विदाउट एनी एग्ज़ाम प्रमोट किया जाएगा। लेकिन उसके बाद यूजीसी ने अपना रोड़ा अटका दिया था कि फाइनल ईयर के एग्ज़ाम्स को करवाना कंपलसरी है। अभी दोस्तों हरियाणा के विद्यार्थियों में असमंजस की स्थिति थी कि हरियाणा में एग्ज़ाम्स होंगे या नहीं, तो उसके ऊपर बहुत बड़ी अपडेट आई है दोस्तों। देखिए एक बार, यूजीसी ने सभी विश्वविद्यालयों को फाइनल परीक्षाएं कराने को कहा। कुलपति बोले प्रमोट व परीक्षा दोनों विकल्प। प्रदेश के विश्वविद्यालयों में प्रमोट करने का ऐलान कर चुकी सरकार, सभी विश्वविद्यालय ने सरकार को भेजे सुझाव। तो दोस्तों अब हरियाणा के अंदर विश्वविद्यालयों के कुलपति होते हैं वो तय करेंगे कि फाइनल ईयर के एग्जाम्स को कंडक्ट करवाना है या नहीं। देखिए, यूजीसी ने तीस अगस्त तक यूजी पीजी की परीक्षाएं कराने के आदेश दिए हैं। देखिए, तीस अगस्त गलत है, तीस सितंबर तक, जबकि इससे पहले हरियाणा सरकार प्रमोट करने का फैसला ले चुकी है। अब स्टूडेंट्स की चिंता बढ़ गई है। अब प्रदेश में विश्वविद्यालय से राय लेकर फैसला होगा। कुलपतियों ने दोनों तरह के सुझाव सुझाए हैं। कुछ कुलपतियों ने कहा कि परीक्षाएं करानी चाहिए ताकि स्टूडेंट की योग्यता पर सवाल न उठें। कुछ ने कहा कि प्रमोट करना बेहतर विकल्प है। विशेषज्ञ परीक्षा कराने का पर सहमत नहीं हैं, वे प्रमोट करने के पक्ष में हैं। प्रदेश के फाइनल ईयर के करीब आठ से दस लाख स्टूडेंट्स को प्रभावित होना पड़ रहा है। उल्लेखनीय है कि देश भर के उन्नीस सौ सॉरी नौ सौ पैंतालीस में से एक सौ चौरानवे विश्वविद्यालय परीक्षा करा चुके हैं। तीन सौ छियासठ विश्वविद्यालय अगस्त सितंबर की योजना बना रहे हैं। इधर सुप्रीम कोर्ट में advocate on record Alakh Alok Srivastava ने यूजीसी के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में याचिका दायर की है। इसमें कोरोना पॉजिटिव एक छात्र समेत इकतीस स्टूडेंट की ओर से याचिका लगाई है। इसमें पांच मुद्दों को शामिल किया गया है। उन्होंने मांग की है कि बच्चों की सभी परीक्षाएं रद्द कर सीबीएसई की तर्ज पर परिणाम घोषित किया जाए। तो दोस्तों अब हरियाणा के अंदर जो विश्वविद्यालय के कुलपति होते हैं अब वो डिसाइड करेंगे कि फाइनल ईयर के एग्जाम्स को कंडक्ट करवाना है या नहीं। उनसे लगातार राय मांगी जा रही है। आगे देखिए, प्रदेश की विश्वविद्यालय के कुलपतियों ने क्या कहा। देखिए, छात्रों को दोनों विकल्प देने चाहिए। सरकार ने यूजीसी की गाइडलाइन पर प्रमोट करने की पॉलिसी बना दी। अब यूजीसी ने फैसला बदल दिया।
बच्चों को दोनों विकल्प दे दिए जाएं कि जो प्रमोट होना चाहता है वह प्रमोट हो जाए, इसमें औसत अंक मिलेंगे। जो अच्छे नंबर से पास होना चाहता है वह परीक्षा दे सके। डॉक्टर मार्कंडेय, कुलपति, गुड़गांव विश्वविद्यालय। डिग्री की बराबरी को परीक्षा कराएं, बीच का रास्ता निकालना चाहिए जिससे यूजीसी की गाइडलाइन का पालन हो सके। परीक्षा को चाहे ऑनलाइन करवाएं या अन्य किसी तरीके से करवाए जाएं तो स्टूडेंट्स ने तीन से पाँच साल तक जो मेहनत की है वह खराब ना जाए। परीक्षा कराना अच्छी बात है। प्रोफेसर दिनेश, कुलपति, Y E M C A विश्वविद्यालय, फरीदाबाद। यूजीसी को नज़रअंदाज करना मुश्किल यूजीसी को नज़रअंदाज करना मुश्किल है। परीक्षा का परिणाम फायदेमंद रहेगा, इससे प्रदेश के बच्चों की डिग्री का महत्व बढ़ जाएगा। यूजीसी ने ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों मोड पर परीक्षा कराने की बात कही है। अभी समय छात्रों को तैयार किया जा सकता है। प्रोफेसर राजवीर सोलंकी, कुलपति, C R S U Jind. अभी दोनों विकल्प पर हो चर्चा। परीक्षा कराना सरल नहीं है, बच्चे दूर दूर से आते हैं, उनके लिए हॉस्टल की व्यवस्था करना, यात्रा करना मुश्किल है। विश्वविद्यालय की रैंकिंग व क्रिएटिविटी पर असर पड़ता है। परीक्षा कराने का आग्रह नहीं करना चाहिए। असाइनमेंट या पाँच प्रश्न देकर एनालिसिस कराया जाए। प्रोफेसर सुषमा, कुलपति, बी पी एस महिला विश्वविद्यालय, खानपुर। तो दोस्तों ये तो थी चार विश्वविद्यालयों के कुलपतियों की राय। अभी जैसे कि जो बड़ी यूनिवर्सिटी हैं, के यू के है, एम डी यू है, I G N O U है या फिर जी जे यू है हिसार वाली, तो ये बहुत बड़ी जो यूनिवर्सिटी हैं अभी इनकी भी राय मांगी जाएगी और सरकार के पास सुझाव भेजे जाएंगे। तो जो फाइनल डिसीजन होगा वो हमारी हरियाणा सरकार इसके ऊपर लेगी। जिस तरफ ज़्यादा वोट होंगे दोस्तों तो वही फैसला लिया जाएगा। आगे देखिए, सभी परीक्षाएं रद्द की जाएं, छात्र संगठन एन एस यू आई के प्रवक्ता अमन वशिष्ठ, ए I D S O के प्रधान हरीश कुमार, इंसो के प्रदेशाध्यक्ष प्रदीप देसवाल फाइनल की परीक्षाएं कराने का विरोध कर रहे हैं। उनका कहना है कि जब तक हालात सामान्य न हो तब तक किसी भी विद्यार्थी की परीक्षा न ली जाए। ये हैं पांच मुद्दे। यूजीसी के आदेश को तत्काल खारिज किया जाए, फाइनल ईयर की परीक्षाओं को रद्द किया जाए, स्टूडेंट्स को परफॉर्मेंस के आधार पर नतीजा दिया जाए, यूजी व पीजी का फाइनल परिणाम इकतीस जुलाई तक दें, जॉब अवसर व दाखिला को खो ना सकें सुनिश्चित करें। आगे देखिए, कुलपतियों से ली जा रही राय। शिक्षा मंत्री शिक्षा मंत्री कंवर पाल ने कहा कि यूजीसी की ओर से जो गाइडलाइन दी हैं उसे लेकर अभी विश्वविद्यालय के कुलपतियों से राय ली जा रही है। चूंकि प्रदेश के हर जिले में अलग अलग स्थिति है, सभी कुलपति जो सुझाव देंगे उसके अनुसार फैसला लिया जाएगा। तो दोस्तों अभी लगातार डिस्कशन हो रहा है फाइनल ईयर के एग्जाम्स को कंडक्ट करवाने के लिए। जो यूनिवर्सिटीज़ के वाइस चांसलर होते हैं उनसे उनके सुझाव मांगे जा रहे हैं। अभी इसमें थोड़ा टाइम लगेगा दोस्तों, आगे जो भी अपडेट होगा आपको बताया जाएगा। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।